नमस्कार, मैं जनवक्ता शिवम गौतम। और जिस तरीके से राज्यपाल ने कल एक नोटिस दिया था राज्य सरकार को राजस्थान में, उसके जवाब में आज कैबिनेट की मीटिंग हुई और उसके बाद में कई सारी ऐसी बातें बाहर निकल कर आई हैं जिससे पता चलता है कि अब राजस्थान में अशोक Gehlot और उनके साथी ही खुद घबराने लगे हैं, परेशान होने लगे हैं। और उस कड़ी में जो बयान आज मंत्रियों ने दिए उसमें जो बातें कही हैं वो बेहद चौंकाने वाली हैं। शुरुआत में तो pratap singh khachariyawas और हरीश चौधरी ने यह कहा है कि राज्यपाल ने जो सवाल पूछे हैं, सरकार के पास पहले से बहुमत है और राज्यपाल कौन होते हैं इस तरीके के सवाल करने वाले। हमारे पास बहुमत है, हम कभी भी इसको साबित कर सकते हैं और हमें किसी को बताने की जरूरत नहीं है। राज्यपाल को संविधान के अनुसार काम करना चाहिए और सरकार की जो सिफारिशें है, जो सलाह है, उसको मानना चाहिए। लेकिन उसके बाद जो pratap singh khachariyawas और हरीश चौधरी ने कहा वो बेहद चौंकाने वाला। उन्होंने कहा कि हमने तीसरी बार विधानसभा बुलाने को लेकर, विधानसभा का सत्र बुलाने को लेकर प्रस्ताव भेजा है, लेकिन राज्यपाल कलराज मिश्र इसे स्वीकार नहीं किया है। राज्यपाल की ओर से कोरोना संकट, विधानसभा में व्यवस्था और कुछ अन्य सवाल उठाए गए हैं। हमने एक बार फिर उन्हें प्रस्ताव भेजा है, अगर वो इस बार नहीं माने और उन्होंने कैबिनेट को दोबारा जो प्रस्ताव भेजा गया उसको नहीं माने हैं तो फिर हम केंद्र सरकार से बोलेंगे, राष्ट्रपति से बोलेंगे कि सीआरपीएफ की टुकड़ी भेज दीजिए, हमें जेल में डाल दीजिए और जब राजस्थान में चुनाव होंगे तो हम फिर जीत कर आ जाएंगे। यानी कि अब ऐसा लगता है कि उस बाड़ाबंदी में न केवल विधायक परेशान हो गए बल्कि मंत्री भी परेशान हो गए। ये लोग मंत्री हैं, उसके बावजूद जो इनकी भाषा है, जो ये कह रहे हैं कि सीआरपीएफ भेजकर हमें गिरफ्तार करा लो, हमें जेल में डाल दो, लेकिन किसी तरह से या तो विधानसभा का सत्र बुला लो या फिर सरकार खत्म कर दो। दूसरी तरफ अशोक Gehlot हैं जो दावे कर रहे हैं कि उनके पास बहुमत है, कोई उनसे बहुमत नहीं मांग रहा है, उसके बावजूद वो चाहते हैं कि विधानसभा सत्र बुलाकर एक बार बहुमत साबित कर लिया जाए। पता नहीं अगली आने वाले 10-15 दिनों में उनकी सरकार बचे या न बचे, या कोई और उनके खिलाफ अगर अविश्वास प्रस्ताव ले आता है तो उस स्थिति में उनकी सरकार बच पाएगी या नहीं बच पाएगी, ये बड़ा संकट पैदा हो जाएगा। और उस आसन्न संकट से बचने के लिए अशोक Gehlot और पूरी की पूरी Congress इस मामले में बार बार इस तरीके से कैबिनेट के प्रस्ताव भेज रही है राज्यपाल को। राज्यपाल बार बार गेंद को फिर से इनके पास भेज देते हैं। जैसा कल उन्होंने कहा था, उन्होंने तीन बातें कही थी। पहला तो ये कि एक 21 दिन का नोटिस का प्रावधान है, आप उसको मानना क्यों नहीं चाहते हैं। दूसरा ये कहा था कि अगर आप शॉर्ट नोटिस पर विधानसभा का सत्र बुलाना चाहते हैं तो क्या आप विश्वास मत हासिल करने के लिए ऐसा कर रहे हैं? अगर ऐसा है तो उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग होनी चाहिए और साथ ही साथ उसमें केवल हाँ और ना का विकल्प होना चाहिए।
तीसरी बात जो राज्यपाल ने कही वो ये थी कि आपको अभी कोरोना काल में जो 200 विधायक हैं और 1000 जो कर्मचारी वगैरह वहाँ लगेंगे उनकी सुरक्षा और स्वास्थ्य की गारंटी लेनी पड़ेगी और व्यवस्थाएं करनी पड़ेगी, जो कि एकदम से नहीं हो सकता। वो पहले व्यवस्था करिए और उसके बाद सत्र बुलाइए। उसके बाद अशोक Gehlot ने प्रधानमंत्री से फोन पर बात की और साथ ही साथ राष्ट्रपति को भी ज्ञापन भेजा है और वो ये कह रहे हैं कि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को इस मामले में हस्तक्षेप करना चाहिए। वही Congress की तरफ से बड़े बड़े दिग्गजों को इस मामले को निपटाने के लिए लगा दिया गया है। Congress में भी अब इस पूरे मामले पर दो फाड़ नजर आ रहे हैं। कुछ नेता हैं जो कह रहे हैं कि बार बार प्रस्ताव भेजा जाए और राज्यपाल को बाध्य किया जाए कि वो विधानसभा का सत्र जल्दी से जल्दी बुलाएं। दूसरी तरफ कुछ नेता ऐसे भी हैं जो ये मानकर चल रहे हैं कि अगर राज्यपाल 21 दिन के नोटिस की बात कर रहे हैं तो नोटिस को मान लिया जाए और 21 दिन बाद ही सत्र बुलाया जाए। लेकिन इस पूरे के पूरा जो दूसरा प्रस्ताव है उससे सोनिया, राहुल और प्रियंका सहमत नहीं है। बाकी जो उनके कुछ प्रमुख चाटुकार हैं वो भी सहमत नहीं है, क्योंकि उन्हें पता है कि 21 दिन में बहुत कुछ बदल जाएगा। और जैसा कि Sachin Pilot की तरफ से हरिराम चौधरी ने दावा किया कि 10 से 15 विधायक हमारी तरफ आने के लिए बेताब बैठे हैं, वो ये इंतजार कर रहे हैं कि कब ये बाड़ाबंदी उठाई जाती है और कब वो वापस Sachin Pilot गुट में जाकर मिल जाते हैं। तो अगर 21 दिन का समय दिया गया तो ये बात संभव हो जाएगी। साथ ही साथ जो 12 निर्दलीय विधायक अभी बाड़ाबंदी में कैद हैं, अशोक Gehlot के जादू में फंसे हुए हैं, फेयरमोंट होटल में बैठे हुए हैं और वहां पे कई सारे व्यंजनों की थालियां खा रहे हैं, उनको भी ऐसा लगता है कि अगर हम Sachin Pilot गुट की तरफ जाएंगे तो ज़्यादा मोटी मलाई खाने का मौका मिलेगा। और इन निर्दलीय विधायकों के ऊपर किसी भी तरीके का कोई भी एंटी डिफेक्शन लॉ लागू नहीं हो सकता है। सीपी जोशी कितनी भी कोशिशें कर लें, उनको समर्थन बदलने से नहीं रोक पाएंगे, जिस वजह से Congress की सरदर्दी बढ़ती जा रही है। वहीं दूसरी तरफ बीटीपी पार्टी यानी भारतीय ट्राइबल पार्टी के विधायक पहले ही उन्होंने कहा था कि हमें किडनैप कर लिया गया, हमारी गाड़ियों की चाबियां निकाल ली गई हैं। हालांकि बाद में उन्होंने कहा कि हम समर्थन कर रहे हैं, अशोक Gehlot के साथ खड़े हुए हैं। दूसरी तरफ छह जो बसपा के विधायक हैं उनकी सदस्यता पर संकट खड़ा हो गया है। तो ये सारी की सारी परिस्थितियां ऐसी हैं जो राजस्थान में अशोक Gehlot और पूरी Congress पार्टी की नींद हराम किए हुए हैं, उनके पेट में दर्द कर रहे हैं, सर में दर्द कर रहे हैं और उसकी वजह से अब Congress की तरफ से उलझुल बयान आने लगे हैं। priyanka vadra मायावती पर आरोप लगा रही है कि वो भारतीय जनता पार्टी के इशारों पर काम कर रही है। दूसरी तरफ Congress पार्टी के तीन तीन पूर्व कानून मंत्री कह रहे हैं कि राज्यपाल जो कुछ कर रहे हैं वो संविधान का उल्लंघन है, संविधान के अनुरूप कार्य नहीं कर रहे हैं और संवैधानिक संकट पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो तीन कानून मंत्री थे, चाहे सलमान खुर्शीद हो या फिर अश्विनी कुमार या कपिल सिब्बल, ये इस बात का दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरी तरफ Congress ने फिर इस मामले में चिदम्बरम को भी लगा दिया और चिदम्बरम ने यह कह दिया कि संविधान का जो आचरण है वो संवैधानिक जो प्रावधान है उसके विपरीत है और वो क्वेश्चनेबल है। अब इस पर सवाल ये उठता है कि अगर चिदम्बरम को ऐसा लगता है तो फिर चिदम्बरम ने कपिल सिब्बल या अभिषेक मनु सिंघवी की जगह खुद जाकर कोर्ट में पैरवी करने की कोशिश क्यों नहीं की थी? अगर वो इतने बड़े संविधान के जानकार हैं, कानून के बहुत बड़े विद्वान हैं, तो फिर उन्हें खुद जाना चाहिए था और अभिषेक मनु सिंघवी को हाई कोर्ट में मुंह की नहीं खानी पड़ती और कपिल सिब्बल को सुप्रीम कोर्ट में बेइज्जती नहीं सहनी पड़ती। लेकिन चिदम्बरम को अच्छी तरीके से पता है कि वो जो कुछ कह रहे हैं वो बयान देने के लिए तो ठीक है, लेकिन कोर्ट में दलील के तौर पर उस बात को नहीं रखा जा सकता और कोर्ट में तो कई बार जजेस की डांट भी पड़ जाती है, जैसा कि सिब्बल के मामले में हुआ था। जस्टिस अरुण मिश्रा ने कई बार सिब्बल को डांट लगाई थी और ये कहने की कोशिश की थी कि क्या आप चाहते हैं कि जो विधायक हैं उनकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का जो मौलिक अधिकार है हम उसका हनन कर लें, या फिर स्पीकर ने उसका हनन किया है तो हम उसके ऊपर कुछ न बोले या हाई कोर्ट उस पर चुप्पी साध ले। तो इस तरीके के जो सवाल हुए थे उससे बचने के लिए ही चिदम्बरम ने वकालत करना बेहतर नहीं समझा और इस मामले में कपिल सिब्बल को छोड़ दिया। बाद में जब अपील की गई सीपी जोशी की तरफ से तो सिब्बल ने सीपी जोशी को और Congress को स्पष्ट बता दिया कि इस मामले में अब कुछ नहीं बचा है, अगर सुप्रीम कोर्ट में दोबारा डांट खानी है, दोबारा अपनी रही सही इज्जत भी गंवानी है, तभी ये सुप्रीम कोर्ट में हमें इस अपील को आगे रखना चाहिए, अन्यथा बेइज्जती से बचने के लिए बेहतर है कि हम इसको विड्रॉ कर लें और बाद में वो अपील विड्रॉ कर ली गई। तो इस तरीके से Congress दोनों ही मोर्चे पर, चाहे वो जनता का मोर्चा हो या कोर्ट का मोर्चा हो या राज्यपाल के सामने विधानसभा सत्र का मोर्चा हो, इन सभी मोर्चों पर फेल होती हुई नजर आ रही है। और बाद में जब राजभवन घेराव की बात तूल पकड़ने लगी और ऐसा लगने लगा कि इस मुद्दे को आगे रखकर तूल देकर अगर राज्यपाल ने राष्ट्रपति शासन की घोषणा कर दी तो Congress कहीं की नहीं रहेगी। उसके बाद Congress के जो परिवार है, आला कमान जिसको कहते हैं, उसने स्पष्ट तौर पर अशोक Gehlot को बोल दिया कि आप अपनी जुबान पर थोड़ा लगाम रखें और उलझुल बातें कम करें, ये काला जादू नहीं है, बल्कि यहाँ अब कानून का शासन चल रहा है और आपकी सरकार भी जाएगी और हम भी पिस जाएंगे। Congress को डर ये भी है कि अगर Gehlot की सरकार जाती है तो वाड्रा वाला जो मामला है या दूसरे अन्य भ्रष्टाचार के मामले हैं, चाहे फेयरमाउंट का मामला हो या अशोक Gehlot के भाई का जो उसने पोटास चोरी किया था, पोटास में घपला किया था, भ्रष्टाचार किया था, ये सारे मामले जोर शोर से उठेंगे और फिर ये आंच गांधी परिवार तक पहुंच जाएगी, क्योंकि गांधी परिवार के इंटरेस्ट इन सभी चीज़ों में पुराने रहे हैं और उससे बचने का बेहतर तरीका है कि चीज़ों को राज्यपाल के या विधायिका के स्तर पर ही निपटा लिया जाए। अगर उसको बार बार हम आगे खींचने की कोशिश करेंगे तो मामला ज़्यादा फैल जाएगा, लंबा समय खींचेगा। इसको लेकर अधीर रंजन चौधरी ने भी एक बयान दिया और उसे कहा कि जिस तरीके की बातें हो रही है, राज्यपाल जो कुछ कर रहे हैं उससे ऐसा लगता है कि राज्यपाल इस मामले में भारतीय जनता पार्टी को मौका देना चाहते हैं और उस मौके के तहत जो घोड़ों की संख्या है उस घोड़ों की संख्या को बढ़ाना चाहते हैं और ये जो कला है कलराज मिश्र की, ये तारीफ के काबिल है। यानी कि अधीर रंजन चौधरी जो पार्टी के प्रतिपक्ष नेता है लोकसभा में, वो ये कह रहे हैं कि ये जो विधायक हैं ये घोड़े हैं और राज्यपाल इन घोड़ों की खरीद फरोख्त का मौका देना चाहते हैं। यानी Congress पार्टी में जो विधायक की इज्जत है वो कुछ भी नहीं है, गधे घोड़े की तरह से है और इसीलिए वो अपने विधायकों को, मंत्रियों को घोड़े की संज्ञा देकर ये दिखाना चाहते हैं कि गांधी परिवार इन घोड़ों को अस्तबल में कैद करके बचाने की कोशिश कर रहा है और भारतीय जनता पार्टी इन पर डाका डालने की कोशिश कर रही है। लेकिन जो कुछ हो रहा है वो बहुत ज़्यादा दिलचस्प है, बहुत ज़्यादा ऐसा है कि इसको लेकर तमाम लोग चर्चा कर रहे हैं और चर्चा में अब सवाल यही है कि क्या इस तीसरे प्रस्ताव को राज्यपाल स्वीकार करेंगे, क्योंकि सीधे तौर पर कैबिनेट ने कह दिया है कि हम कोई भी बात नहीं मानेंगे जो राज्यपाल ने कही है। तीनों बात मानने से उन्होंने इनकार कर दिया है। लेकिन राज्यपाल का जो एक प्रश्न है कि अगर आप इस सत्र को इसलिए बुलाना चाहते हैं कि आपको विश्वास मत हासिल करना है तो ये आपको स्पष्ट तौर पर कहना पड़ेगा। ऐसा लगता है कि इस बार भी ये प्रस्ताव शायद वापस हो जाएगा और हो सकता है इसको वापस करने की बजाय राज्यपाल इस पर टिप्पणी करते हुए कह दें कि अगर आपको सत्र बुलाना है तो स्पष्ट तौर पर आपको घोषणा करनी पड़ेगी कि आप विश्वास मत हासिल करने के लिए ऐसा करने जा रहे हैं। अशोक Gehlot की तरफ से, उनकी कैबिनेट की तरफ से कहा गया है कि हम 31 जुलाई को ही सत्र बुलाना चाहते हैं। अब 31 जुलाई को सत्र बुलाने के पीछे उनकी जिद के पीछे क्या कारण है ये तो वो ही जाने। वैसे 31 जुलाई को ईद भी है, अब वो समझ नहीं पा रहे कि इस ईद पर ही क्यों वो विश्वास मत हासिल करने की जिद पर अड़े हुए हैं। ये आगे पीछे भी हो सकता है, इसको दो चार दिन आगे पीछे भी किया जा सकता है, लेकिन उन्होंने जिस तरीके से ये कहा है कि कैबिनेट का प्रस्ताव है कि ये 31 जुलाई को ही बुलाया जाना चाहिए, एक तरफ वो जिद भी कर रहे हैं और दूसरी तरफ उनके मंत्री ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर इस बार राज्यपाल नहीं माने तो हम तो केंद्र सरकार से गुहार कर देंगे कि आप सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की टुकड़ियां भेजिए, हमको गिरफ्तार कराइए और हमको जेल में डलवा दीजिए। यानी कि ऐसा लगता है कि जो बाड़ाबंदी की गई है फेयरमोंट होटल में, उसमें विधायक अब परेशान हो चुके हैं, वो इतने हताश हो चुके हैं कि वो जेल को ज़्यादा बेहतर समझ रहे हैं उस बाड़ाबंदी से, उस फेयरमोंट जैसे लग्जरी होटल से। तो यही वजह है कि Sachin Pilot गुट के एक विधायक ने जो कहा था कि 10-15 विधायक हमारी तरफ आना चाहते हैं, शायद वो अशोक Gehlot के टार्चर से बचने के लिए वहां जा रहे हैं, या फिर उन्हें लगता है कि जो रोज रोज की चिक चिक हो रही है उससे अब उनकी न विधायक चल पा रही है न मंत्रीगिरी चल रही है, और इससे अच्छा है कि या तो इस पूरे नाटक का अंत हो जाए या फिर ये नाटक बदल कर दूसरे नाटक में परिवर्तित हो जाए। देखना ये होगा कि अब क्या होता है। आज का दिन तो निकला जा रहा है, लेकिन कल क्या खबर आती है और उसके बाद क्या 31 तारीख की जो जिद है अशोक Gehlot और उनकी कैबिनेट की विधानसभा सत्र बुलाने की, राज्यपाल इसको मानते हैं या फिर एक बार फिर से गेंद को अशोक Gehlot के पाले में फेंक देते हैं। जय हिंद, जय भारत।